नमस्कार, welcome to study I Q. मैं हूं prashant dhawan. नाउ मैं जानता हूं आज के समय इंटरनेट पर आपने बहुत सारे आर्टिकल्स देखे होंगे जहां पर यह बात लिखी है कि इसराइल का प्लान लीक हो गया था। यहां पर आप देख पाओगे यू एस इन्वेस्टिगेशन कर रहा है कि इसराइल का जो प्लान था कि ये ईरान पे कहां कहां पे अटैक करेंगे, कौन से मिसाइल से अटैक करेंगे, सब कुछ इंटरनेट पे लीक हो चुका है। टेलीग्राम चैनल्स पर इसको लोग शेयर कर रहे हैं। इजरायली इंटेलिजेंस के सीक्रेट्स इस तरीके से दुनिया के सामने कैसे आ गए और यू एस ए को पता है कि ये गलती इनकी है। देखिए यहाँ पर हुआ क्या है कि रिसेंटली जब ईरान ने बहुत बड़ा अटैक किया था इसराइल पर, उसके बाद हम सबको पता है, हम सब वेट कर रहे थे कि अब इसराइल क्या करेगा। क्या इसराइल ईरान के जो ऑयल फील्ड्स है इसको डिस्ट्रॉय कर देगा, न्यूक्लियर साइट्स है इसको डिस्ट्रॉय करेगा, इसराइल बेसिकली बदला लेगा कैसे? मगर इसराइल ने अभी तक कुछ नहीं किया। दुनिया ने ऑलमोस्ट ये मान लिया कि शायद इसराइल ने मन बदल लिया होगा, मगर अब पता लगा है कि पंद्रह और सोलह अक्टूबर के बीच में इसराइल एक बहुत ही बड़ा अटैक प्लान कर रहा था ईरान पर, एक ऐसा अटैक जो ईरान को बुरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर देता। और सबसे अजीब बात देखिए, यू एस ए को शक था कि इसराइल कुछ ऐसा ना कर दे जिसके बारे में यू एस को जानकारी है नहीं, तो यू एस अपनी सैटेलाइट से इसराइल पर जासूसी रख रहा था। जी हाँ, जो बाइडन की सरकार डेटा इकट्ठा कर रही थी कि बेसिकली इसराइल क्या कर रहा है, कौन से मिसाइल्स ये लोग अपने एफ सिक्सटीन या फिर एफ थर्टी फाइव पर लोड कर रहे हैं, इसराइल किसको अटैक कर रहा है, ये सारी जानकारी देखिए यू एस गवर्नमेंट के पास आ गई। उसके बाद क्या होता है कि देखो, फाइव आइज के बारे में आपको पता लग गया होगा अब तक, एक इंटेलिजेंस शेयरिंग ग्रुप है पांच देशों का, U S, U K, Australia, New Zealand और कनाडा। और इस ग्रुप का नाम फाइव आइज बहुत सोच समझ के रखा गया है। इस ग्रुप को ये लोग ये नहीं कहते फाइव नाइट्स या फाइव वॉरियर्स, फाइव आइज, पांच आंखें, एक शरीर पांच आंखें। तो एक आंख क्या देख रही है पूरे शरीर को पता लगता है। तो यू एस ए ने क्या देखा कि इसराइल क्या कर रहा है, क्या इसराइल की यहाँ पर प्रिपरेशन है, ये जानकारी बाय डिफॉल्ट बाकी जो फाइव आइज कंट्रीज हैं, Canada, U K, New Zealand, Australia, इन तक भी पहुंच गई। और अजीब बात देखिए, अचानक से एक ना एक यहां पर मैं कहूंगा देश की इंटेलिजेंस में एक आदमी है जो धोखेबाज है, जिसने अपने देश को धोखा दिया है, इसराइल को हैवी नुकसान पहुंचाया है। इस आदमी ने यू एस की सारी इंटेलिजेंस जो इन्होंने इकट्ठा करी थी इसराइल के बारे में, सब इंटरनेट पर लीक करा दी। अब यू एस इस बात को लेकर जांच पड़ताल कर रहा है कि ये सब लीक हो कैसे गया। फाइव आइज कंट्रीज में से क्या कोई था जिसने ये सारी जानकारी लीक कर दी, या यू एस गवर्नमेंट में ही कोई एक एजेंट आ चुका है जो इसराइल को बिल्कुल पसंद नहीं करता, जो मानता है कि इसराइल जो गाजा में कर रहा है वो जेनोसाइड है, उसको रोकना चाहिए, तो इसराइल के जो सारे प्लान्स हैं ये लीक कर दो। जो भी हुआ है, अब मैं आपको ये बताता हूं कि जो ये प्लान अब लीक हो चुके हैं इसराइल के, इनमें लिखा क्या है, इसराइल किस तरीके से एक बड़ा अटैक करने वाला था ईरान पर। इसराइल ने टोटल छप्पन, जी हाँ छप्पन मिसाइल प्रिपेयर कर लिए थे ईरान के लिए। और इसराइल का जो प्लान है ना, इसमें ये लोग सरफेस टू सरफेस मिसाइल का यूज़ कम करने वाले थे। ईरान ने जो भी मिसाइल बरसाए हैं इसराइल पर, वहाँ पे ज़्यादातर सरफेस टू सरफेस मिसाइल का यूज़ किया गया है। इसराइल का प्लान ये था कि ये लोग यूज़ करेंगे air to surface ballistic missile, मतलब कि ये मिसाइल इसराइल की air force F sixteen F thirty five में लोड करके ईरान के पास जाएगी और फिर ईरान पर ये मिसाइल्स बरसाए जाएंगे। इनमें से सोलह तो थे A L B M air launch ballistic missile, जिनका नाम है गोल्डन होराइजन, और चालीस थे रॉक्स मिसाइल। रॉक्स आप कह लीजिए autonomous extended stand off missile है, ये भी एक फाइटर जेट से लॉन्च किए जा सकते हैं। तो इसराइल ने देखिए पूरी तैयारी कर रखी थी कि छप्पन मिसाइल्स ये ऑल ओवर ईरान मारेंगे, और आप खुद ही समझ सकते हैं सिंस ईरान की बॉर्डर के बहुत ज़्यादा करीब होते इसराइल के ये फाइटर जेट्स, तो पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ ये ईरान के बहुत सारे मिलिट्री इंस्टॉलेशन डिस्ट्रॉय कर सकते थे। हालांकि मैं ये कहूँगा ये जो लीक्ड इंटेलिजेंस डॉक्यूमेंट है इसमें ये बात नहीं बताई गई कि इसराइल क्या ईरान के जो ऑयल डिपो है इनको डिस्ट्रॉय करने वाला था, या फिर न्यूक्लियर फैसिलिटी पे अटैक करने वाला था, या फिर जो इनके सरकारी अधिकारी हैं, जो मिलिट्री के इनके ऑफिशियल्स हैं, इनको टारगेट करने वाला था। बट इसराइल के पास ये सारी ऑप्शंस प्रिपेयर्ड थी। ये आप कह लीजिए बहुत ही एक यूनिक टाइप का अटैक होता कि सीधा फाइटर जेट से आप बैलिस्टिक मिसाइल मार रहे हैं एक कंट्री को। और इन केस अगर आप सोच रहे हैं कि ईरान की एयरफोर्स जो वैसे काफ़ी हद तक नॉन एग्जिस्टेंट है वो इसके रिस्पॉन्स में कुछ करती, तो उसके लिए देखिए हवा में ही एयर रिफ्यूलिंग के लिए ये दो तीन फ्यूल टैंकर एयरक्राफ्ट्स अपने साथ और लेकर जा रहे थे, ताकि अगर लंबे समय तक इनको एयर वॉरफेयर में उलझना होता तो उसके लिए भी इसराइल तैयार था। अब देखिए जैसे ही इसराइल को पता लगा कि जो भी ये प्रिपेयर कर रहे हैं, जो भी मिसाइल्स इन्होंने बाहर निकाल कर रखे हैं, इनके F sixteen F thirty five पे लोड किए जा रहे हैं, इसकी सारी जानकारी तो पूरी दुनिया के सामने आ गई है। ईरान को भी पता लग गया है कि कौन से मिसाइल इसराइल यूज करने वाला है। ईरान अपनी तरफ से तैयार हो चुका है। रशियंस ने भी ईरान को एडवाइस दे दी है कि देखिए इसराइल अगर इस टाइप के मिसाइल यूज करेंगे तो आप एस थ्री हंड्रेड को इस्तेमाल करिएगा, अपने बाकी मिसाइल डिफेंस सिस्टम को प्रिपेयर कर लीजिए। बेसिकली इसराइल का सारा सरप्राइज अटैक यहीं पे खत्म हो गया था। ये जो इंटेलिजेंस लीक है ना, मैं आपको बता दूं, ये हो सकता है कि इसने दुनिया में एक बहुत ही बड़े स्टॉक मार्केट क्रैश को बचा लिया हो। और इसलिए मुझे यहाँ पे शक हो रहा है कि कोई बड़ी बात नहीं है, कोई यहाँ पर बिजनेस एंगल भी इन्वॉल्व हो, कोई बहुत बड़ी एंटिटी जो नहीं चाहती कि दुनिया में पैनिक फैल जाए, कंप्लीट स्टॉक मार्केट क्रैश आ जाए, इन्होंने कहीं ना कहीं से ये इंटेलिजेंस इनपुट लीक करवा दी, जिससे इसराइल का जो प्लान था अटैक करने का रास्ते में ही रुक गया। और सबसे ज़्यादा अजीब बात यहाँ पर यह है, आप सोच कर देखिए, जो भी ये इन्फॉर्मेशन जिसने लीक करी, पहले ऐसा नहीं है कि इसको रिपोर्ट किया बी बी सी ने, सी एन एन ने, नहीं, सबसे पहले ये इन्फॉर्मेशन लीक करी है प्रो ईरानियन अकाउंट्स ने, जो टेलीग्राम पे हैं या फिर ट्विटर पे या एक्स डॉट कॉम जो भी आप कह लीजिए वहाँ पर ऑपरेट कर रहे हैं। ये ओपनली आए कि देखो ये था इसराइल का प्लान, ये यू एस ए के ये जो डिटेल्स हैं ये सब कुछ सामने आ गए। इसराइल काफ़ी हद तक शॉक्ड रह गया होगा कि सारी जानकारी कैसे लीक हो गई और सबसे पहले प्रो ईरानियन अकाउंट्स के पास कैसे ये पहुंच गई।
I think uh, अभी भी इसराइल का देखिए अटैक होगा जो ईरान पर, ये डिले हो चुका है, बट अभी भी मैं कहूँगा कि पॉसिबिलिटी है कि इसराइल अटैक करे ईरान पर। रिसेंटली नेतन्याहू के घर पे जो अटैक हुआ है, ये देखकर ये ऑलरेडी कह चुके हैं, नेतन्याहू ने बोला है कि ईरान ने बहुत बड़ी गलती कर दी है, हिजबुल्लाह ने बहुत बड़ी गलती कर दी है, अब ये भुगतेंगे। तो इसराइल देखिए ऑब्वियसली कुछ ना कुछ करेगा रिएक्शन में। इंटरेस्टिंगली इसराइल ने यू एस ए को कहा है कि एक और थार्ड एयर डिफेंस सिस्टम की बैटरी भेजो, हमारे पास दो एयर डिफेंस सिस्टम ये होने चाहिए थार्ड के, क्योंकि इसराइल की जो प्रेपरेशन है ये लंबी है। ये लोग सिर्फ ये बात कैलकुलेट नहीं कर रहे कि ईरान को कैसे अटैक करेंगे, इनकी कैलकुलेशन में ये भी है कि ईरान पर कल को बड़ा अटैक कर दिया, उसके बाद ईरान जो रिटेलिएशन में करेगा उसको क्या इसराइल प्रॉपरली रोक पाएगा नहीं रोक पाएगा। तो अभी देखिए रीजन में इंस्टेबिलिटी टली नहीं है। हाँ मैं आपको ये बता दूं, अब इसराइल के लोग यू एस ए से बहुत ज़्यादा छुपा कर ऑपरेट करेंगे, कई बातें यू एस ए के साथ शेयर नहीं करेंगे। और फाइव आइज को लेकर जो आप कह लीजिए डाउट है कई कंट्रीज में, ये इसराइल में भी फैल जाएगा कि जो ये फाइव आइज का ग्रुप है कि पांचों देश में इंटेलिजेंस शेयर होगी, ये तो बहुत खतरनाक है। कल को कोई भी इंफॉर्मेशन लीक कर दे, कहाँ ढूंढोगे कि किसने ये इंफॉर्मेशन लीक करी है। और अगेन फाइव आइज को लेकर ये बातें सिर्फ मैं नहीं कह रहा, सी एन एन बी बी सी के आर्टिकल आप पढ़ लीजिए, वहां पर ये बात, अब देखो कोई खुल के तो बोलेगा नहीं कि फाइव आइज में कोई गद्दार है, मगर यहाँ पर ये बात लिखी है, ये जो डॉक्यूमेंट्स थे जो लीक हुए हैं, they are marked top secret and have markings indicating they are meant to be seen only by U S और Five Eyes, Australia, Canada, New Zealand, U K. तो ऐसी इंफॉर्मेशन लीक होना, कौन होगा, कौन वो देश होगा जो इसराइल को इतना नापसंद करता है कि उसने ये जो इंफॉर्मेशन है लीक कर दी हो। खैर इससे रिलेटेड अभी डिटेल्स आएंगी, आ, मैं फॉलो कर रहा हूँ इस पूरी अपडेट को। This is a huge geopolitical development. ये I mean अचानक से इसराइल के साथ ऐसा होगा ये किसी ने एंटिसिपेट किया नहीं था, बट कुछ अपडेट्स आती हैं तो मैं आपके लिए बाद में अपडेटेड वीडियो बाद में ले आऊँगा। और फाइनली यहाँ पे आप लोगों से एक सवाल पूछूंगा मैं। देखिए चेस की दुनिया में इंडिया कमाल कर रहा है। हाल ही में ओलंपियाड में हमने मेल फीमेल या आप कह लीजिए ओपन फीमेल दोनों कैटेगरीज में गोल्ड मेडल जीता है, और अब W R chess master title भी एक भारतीय ने जीत लिया है। आपको बताना है कि वो कौन है जिन्होंने recently W R chess masters title को जीता है। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस। अब ये सारे नाम आज के समय सुपरस्टार्स बन चुके हैं, इनकी फॉलोइंग है आज के समय अपने आप में। विदित गुजराती, अर्जुन एरिगाइसी, आर प्रगनंदा या फिर गुकेश दोमराजू। बताइए इनमें से किसने हाल ही में W R chess masters title को जीता है। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। जो लोग देंगे सही आंसर उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही आंसर क्या है। और फाइनली आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी। देखिए studyiq एक बहुत ही स्पेशल बैच लेके आया है उन स्टूडेंट्स के लिए जो आने वाले UPSC एग्जामिनेशन की तैयारी करना चाहते हैं। बट आप सबको पता है अब बस दो सौ के आसपास दिन बचे हैं।
तो अभी studyiq ने लॉन्च किया है एक लेटेस्ट दो हज़ार पच्चीस की तैयारी दो सौ पंद्रह दिनों में। ये देखिए studyiq का एक फास्ट ट्रैक बैच है जिसमें आपको प्राइस भी काफ़ी कम मिलता है और इंश्योर किया जाएगा यहाँ पर कि दो सौ पंद्रह दिनों में आपका पूरा सिलेबस कवर करके आपको UPSC एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर किया जाए। जो यहाँ पर प्राइस लिखा है, never pay this price, use करिए कोड पी डी टेन और अपने आप आप देखोगे प्राइसेस गिरना शुरू हो जाएंगे। You will be able to save a lot of money. So use करिए code P D ten and save money. इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and I always say may the gods watch over you.